Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class eighth maths NCERT chapter number three quadrilaterals, जिसके एक्सरसाइज 3.2 का question number fourth. Question number fourth है हमारे पास, how many sides does a regular polygon have if each of its interior angle is 165 degree. How many sides does a regular polygon, आपको बताना है कितनी नंबर ऑफ साइड्स होगी पॉलीगन की अगर इंटीरियर एंगल 165 है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड से थोड़ा सा चेंज है, वेरिएशन है इस क्वेश्चन के अंदर। क्या वेरिएशन है, यहाँ पर दिया हुआ है आपको इंटीरियर एंगल, क्लियर है, एक्सटीरियर एंगल नहीं दिया हुआ है। जो हमारा फॉर्मूला लग रहा था वो 360 number of sides is equal to, जो हम लगा रहे थे फॉर्मूला नंबर ऑफ साइड्स निकालने का, क्या फॉर्मूला था, 360 degree divided by each exterior angle, ठीक है, एक्सटीरियर एंगल दिया हुआ था ना, और एक्सटीरियर एंगल हम लगा रहे थे, बट यहाँ पर हमें क्या दे दिया, इंटीरियर एंगल, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर काम नहीं करेगा, लेकिन ये वाला फॉर्मूला काम भी करेगा, क्लियर है। ऐसा नहीं है कि काम नहीं करेगा, करेगा, लेकिन कैसे काम करेगा, तो यहाँ पर इंटीरियर एंगल जो 165 डिग्री दिया हुआ है वो यहाँ पर पुट नहीं करना है, क्योंकि ये इंटीरियर एंगल है, हमें पुट क्या करना होता है, ईच एक्सटीरियर एंगल को पुट करना होता है। यहाँ पर इंटीरियर एंगल दिया हुआ है तो इंटीरियर एंगल से हम क्या निकालेंगे, एक्सटीरियर एंगल को निकालेंगे। अब आप खुद थोड़ा सा आप समझना, चीज़ों को आप समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर हर एक इंटीरियर एंगल 165 डिग्री है अगर रेगुलर पॉलीगन का, तो एक्सटीरियर एंगल कितना होगा। अब मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल एक ट्राइंगल है, ठीक है, क्लियर है बात, और ट्राइंगल के जो ये निकलते हैं, ये मान के चलिए कि एक रेगुलर है, regular triangle means regular polygon है और ट्राइंगल है, तो क्या होगा बताओ, रेगुलर इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है। इक्विलेटरल ट्रायंगल मींस ये सभी एंगल जो होंगे वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। अब मैं एक बात बता रहा हूँ आपको समझना, ठीक है। देखो ये अगर आपको पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल मैंने आपको बनाया, ठीक है, क्लियर है बात। अब मैं कह रहा हूँ इंटीरियर एंगल, देखो ये क्या रहा है, its interior angle is 165 degree. अब इक्विलेटरल ट्रायंगल, अब 165 नहीं रख रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो आपको पता है हर एक एंगल कितने डिग्री का होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में, 60 डिग्री का। अगर ये 60 डिग्री है तो एक्सटीरियर एंगल कितना निकलेगा बताओ, 120 निकलेगा। सिंपल सी बात है। कैसे निकालते हैं हम, क्यों निकालते हैं 120, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर क्या बन रहा है, एक स्ट्रेट लाइन बन रही है। स्ट्रेट लाइन बनने का मतलब है यहाँ पर लीनियर पेयर बनेगा, और लीनियर पेयर का जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है। स्ट्रेट लाइन हमेशा क्या बनाता है, 180 डिग्री बनाता है। तो यहाँ पर देखिए अगर ये 60 डिग्री है तो ये 120 डिग्री होगा। सिमिलरली ये 60 डिग्री होगा, आपको पता है रेगुलर पॉलीगन है तो हर एक एंगल अंदर का इक्वल होगा, ठीक है। अगर ये 60 डिग्री होगा तो एक्सटीरियर एंगल ये भी 120 होगा। ऐसे ये इंटीरियर, जो इंटीरियर एंगल है ये 60 डिग्री होगा तो ये भी हमारा 120 होगा। मतलब आप चीज़ों को समझ रहे हो, है ना। ये तो मैंने ट्रायंगल का एग्जांपल देके समझाया है, लेकिन ये बोल रहा है कि एक कितने, मतलब आपका 165 डिग्री अगर इंटीरियर एंगल है, एक रेगुलर पॉलीगन है जिसका 165 डिग्री अगर इंटीरियर एंगल है, अगर 165 डिग्री इंटीरियर एंगल है तो एक्सटीरियर एंगल कितना होगा, बताओ। तो एक्सटीरियर एंगल एंगल कैसे निकालेंगे? जैसे कि हम यहाँ पर निकाल लेते हैं 180 डिग्री में से माइनस कर देंगे 165 डिग्री को, तो हर एक एक्सटीरियर एंगल कितने डिग्री का निकलेगा? 15 डिग्री का। इस चीज़ को आप समझ गए या नहीं समझे बताओ, ठीक है। अब एक्सटीरियर एंगल हमारा 15 डिग्री निकल गया, बस यहाँ पर अब पुट कर देंगे और नंबर ऑफ साइड्स हम फाइंड कर लेंगे। क्लियर है बात? चलिए तो अब करते हैं हम इस क्वेश्चन को। तो लेट करते हैं नंबर ऑफ साइड्स, क्योंकि हमें पता नहीं है, तो let the number of sides be, let the number of sides be N, N ले लेते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब एक्सटीरियर एंगल अगर हमें निकालना है तो एक्सटीरियर एंगल मैंने आपको निकालना सिखाया, कैसे निकालेंगे हम एक्सटीरियर एंगल? 180 डिग्री में से माइनस कर देंगे इंटीरियर एंगल, मतलब 165 डिग्री को। कितना आया हमारा? 15 डिग्री। क्लियर है, ये आ गया हमारा 15 डिग्री। अब हम क्या निकालेंगे, वही नंबर ऑफ साइड्स वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो हम नंबर ऑफ साइड्स कैसे निकालते हैं? नंबर ऑफ साइड्स हम निकालते हैं इस फॉर्मूले से। कैसे? 360 degree divided by each exterior angle, each exterior angle, और ईच एक्सटीरियर एंगल कितना है? 360 degree divided by each exterior angle कितना है यहाँ पर? 15 डिग्री हमने निकाला अभी, ठीक है। और नंबर ऑफ साइड्स हमने क्या लिया, एन लिया, तो हम एन रख लेते हैं। तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखिए 15 से इसे रिड्यूस करिए तो 15 टू जा 30 एंड 15 फोर जा 60, ठीक है, तो 24 डिग्री। तो नंबर ऑफ साइड्स कितनी आई है हमारी? 24। तो है 24 डिग्री नहीं, सॉरी 24 डिग्री मत कर देना यहाँ पर, गलत हो गया है, ठीक है, 24। तो नंबर ऑफ साइड्स कितनी आई है हमारी? 24। तो हम कहेंगे हेंस द रेगुलर पॉलीगन, ठीक है, हैज 24 साइड्स। इस टाइप से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो। क्लियर है बात? तो कितना आसान क्वेश्चन था, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है ना। इस टाइप से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। अब देखो वेरिएशन क्या था थर्ड और फोर्थ में, बस वहां पर आपको एक्सटीरियर डायरेक्टली दिया हुआ था तो हमें एक्सटीरियर फाइंड करने की जरूरत नहीं हो रही थी। यहाँ पर क्या दे दिया आपको, इंटीरियर दे दिया। तो इंटीरियर से सबसे पहले तो हम एक्सटीरियर फाइंड करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पर करा 15 डिग्री लेके आए, 180 में से माइनस कर दिया इंटीरियर एंगल 160, तो हर एक एक्सटीरियर एंगल कितने का होगा, 15 डिग्री का होगा, ठीक है। एक्सटीरियर एंगल फाइंड होने के बाद में फिर हम करेंगे ये वाला प्रोसेस जैसा पहले किया था, ठीक है। तो थर्ड वाले में आपको डायरेक्ट एक्सटीरियर एंगल दिया हुआ था जो कि फॉर्मूले में पुट हो रहा था आराम से, लेकिन फोर्थ वाले में क्या करा, इंटीरियर एंगल दे दिया। तो आपको इंटीरियर एंगल से पहले तो एक्सटीरियर एंगल फाइंड करना है, एक्सटीरियर एंगल फाइंड करने के बाद में फिर इस फॉर्मूले में आपको पुट करके वैल्यूज को निकालना है। क्लियर है बात? तो कितने नंबर ऑफ साइड्स होगी, 24 साइड्स का वो पॉलीगन होगा, रेगुलर पॉलीगन, जहां पर हर एक इंटीरियर एंगल कितने डिग्री का होगा, 165 डिग्री का होगा। क्लियर है बात? तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.